Hi, this is your dietitian Trupti और I hope you all are fine. आज का हमारे जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। 29 September को world wide heart day celebrate किया जाता है, इसीलिए हमारे आज का टॉपिक हार्ट के ऊपर होने वाला है, Healthy Heart nutrition. पहले हम ये बात करेंगे कि हमारे जो heart disease होता है उसके लिए बहुत ही सारे रिस्क फैक्टर होता है। वो सब रिस्क फैक्टर क्या है मैं पहले आपको ये बताऊंगी। So the first one is your obesity, second one is your high blood pressure, and the third one is elevated cholesterol level, fourth one is your lack of physical activity, then diabetes, next alcohol और smoking, and the next one is genetically. Genet so first हम बात करेंगे ओबेसिटी के बारे में। अगर आपका वेट या फिर आपका बीएमआई नॉर्मल लेवल से ज़्यादा है, जो कि 24.9, 25 से अगर आपका बीएमआई ज़्यादा है, तो आपको अपना वेट चेक में रखना चाहिए। आप ट्राई कीजिए आपके वेट को लॉस करने के लिए, बीएमआई को नॉर्मल करने को, नहीं तो आपका heart disease का चांसेस बहुत बढ़ सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे हमारा जो risk factor, second risk factor था ब्लड प्रेशर। अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई है, 80 बाई 120 से ज़्यादा है, तो आप एवरी वन मंथ टू मंथ में अपना ब्लड प्रेशर चेक करते रहिए, डॉक्टर के साथ सलाह लीजिए और उसके साथ साथ डाइट भी एक मेजर रोल प्ले करता है आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में। उसके लिए आपको अपना सॉल्ट इंटेक को कम से कम करना चाहिए, जो कि 6 ग्राम या फिर 1 टू 2 टेबल स्पून पर डे होना चाहिए। आप टेबल सॉल्ट चाहे कोई भी फॉर्म में हो, जैसे कि रॉक सॉल्ट, पिंक सॉल्ट, ये सबको टोटली अवॉइड करना चाहिए। सीजनिंग को अवॉइड कीजिए और जो भी आप एक्स्ट्रा सॉल्ट इंटेक करते हैं आपके डाइट में, वो सबको पूरा अवॉइड करना चाहिए। और कार्बोहाइड्रेट आपका कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होना चाहिए, लॉट्स ऑफ वेजिटेबल्स, फ्रूट्स आपके डाइट में होना चाहिए। फैट आपका मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स के रूप में होना चाहिए और सैचुरेटेड फैट ये सब अवॉइड कीजिए। Omega three fatty acids, omega six fatty acids के रूप में भी आप फैट इंटेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है वो है elevated cholesterol level. Cholesterol two types का होता है, एक है एलडीएल और second one is HDL. LDL जो कि लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन और उसको बैड कोलेस्ट्रॉल भी बोला जाता है।
तो एलडीएल का लेवल अगर आपका 130 से ज़्यादा है तो आप अपने कोलेस्ट्रॉल को एवरी सिक्स मंथ में चेक कीजिए। और अगर आपका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है तो processed food, fried food, fast food, packed food ये सब आप टोटली अवॉइड कीजिए। अपने डाइट में जैसे कि मैं पहले बोली थी कि आप कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट लेने को ट्राई कीजिए, जो कि होल व्हीट, पास्ता, मल्टीग्रेन रोटी, ब्राउन राइस ये सब आप ले सकते हैं। सिंपल कार्बोहाइड्रेट को अवॉइड कीजिए। प्रोटीन, हाई बायोलॉजिकल प्रोटीन होना चाहिए आपके डाइट में, और जैसे कि लो फैट मिल्क, और मेनली आप फोकस कीजिए प्लांट प्रोटीन में, जो कि स्प्राउट्स, मूंग दाल, दाल, लेंटिल्स, लिग्यूम्स ये सब में अच्छा प्रोटीन होता है। और एनिमल प्रोटीन को आप जितना अवॉइड करोगे उतना अच्छा है। नेक्स्ट जो हमारा रिस्क फैक्टर है वो है हाई शुगर लेवल और डायबिटीज़। अगर आपका डायबिटीज़ है तो आप अपने शुगर कंटेंट को चेक में रखिए, जैगरी, शुगर, हनी ये सबको अवॉइड कीजिए और लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स के फूड इंटेक कीजिए। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, एक गुड प्रोटीन के डाइट रूप में आप डाइट ले सकते हैं और सॉल्युबल फाइबर ज़्यादा होना चाहिए, लॉट्स ऑफ वेजिटेबल्स, फ्रूट्स आपके डाइट में रहना चाहिए। हमारा जो नेक्स्ट फैक्टर था फॉर heart disease वो था लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी। अगर आपका physical activity per day thirty minute से कम है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए अपना फिजिकल एक्टिव लेवल को thirty to twenty five minutes तक रखने को। और उसमें आप हार्ट पंपिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। हार्ट पंपिंग एरोबिक एक्सरसाइज जो कि आप साइकिलिंग और वॉकिंग, साइकिलिंग, रनिंग ये सब कर सकते हैं। आप डांसेस और जुम्बा भी कर सकते हैं। और योगा को अपने डेली रूटीन में ज़रूर ऐड कीजिए, वो बहुत ही हेल्पफुल होता है आपके heart disease के चांसेस को कम करने में। Next I am going to talking about post cardiac surgery diet. अगर आपका अभी अभी रिसेंटली कोई भी सर्जरी हुआ है तो उसके बाद आपका डाइट कैसे होना चाहिए। नॉर्मली सर्जरी के बाद पेशेंट ट्रॉमा में होते हैं, इसीलिए उनका अपेटाइट जो है वो बहुत कम रहता है, उनको खाने का मन नहीं करता है और उनका टेस्ट भी इतने जल्दी डेवलप नहीं होता है ड्यू टू एंटीबायोटिक्स, एनेस्थीसिया ये सब के वजह से उनका टेस्ट भी डेवलप नहीं होता है। पर ये कोई घबराने वाली बात नहीं है, एवरी पेशेंट्स के साथ ऐसे ही होता है। बट जैसे जैसे पेशेंट रिकवरी करते हैं वैसे वैसे उनका अपेटाइट भी बढ़ता है और टेस्ट भी डेवलप होता रहता है। सो, ये नहीं कि आप उनको प्रेशराइज्ड कीजिए खाने के लिए, बट अपने क्वांटिटी और क्वालिटी में ज़्यादा ध्यान रखिए।
फास्टली जो आता है वो है स्मॉल एंड फ्रीक्वेंट मील। तो पेशेंट्स को आफ्टर सर्जरी आपको स्मॉल अमाउंट्स में फ्रिक्वेंटली मील लेना है। उसमें थ्री मेजर मील्स रहता है, एक है ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर। पर उसके बीच बीच में आप पेशेंट्स को जितना हो सके हेल्दी स्नैक्स प्रोवाइड कीजिए ताकि उनको रिकवरी में ज़्यादा हेल्प हो सके। और हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट मैक्रोन्यूट्रिएंट्स है वो है carbohydrate. Carbohydrate after surgery patients को कॉम्प्लेक्स रूप में लेना चाहिए compare than to simple. Examples में हम ले सकते हैं brown rice, brown bread, multigrain roti, whole wheat और वेजिटेबल्स, ये सब आप ले सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा सबसे इम्पोर्टेंट होता है सॉल्युबल फाइबर। पेशेंट को सॉल्युबल फाइबर का रिक्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा होता है। अपने डाइट में सॉल्युबल फाइबर इंटेक कीजिए, जैसे कि आप सैलड्स ले सकते हैं, lots of vegetables, fruits, sprouts, legumes, ये सब अपने डाइट में ज़रूर ऐड कीजिए। और एक इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होता है वो है प्रोटीन। आफ्टर सर्जरी प्रोटीन का रिक्वायरमेंट नॉर्मल लेवल से ज़्यादा रहता है। वो अगर हम अमाउंट के बात करेंगे तो 1.5 से 2 ग्राम प्रोटीन पर आइडियल बॉडी वेट। तो और वो प्रोटीन हाई बायोलॉजिकल होना चाहिए, जैसे कि हम एग्जांपल ले सकते हैं low fat milk, tofu, paneer और सोयाबीन, सोया का जितना भी प्रोडक्ट है वो सब भी आप ले सकते हैं। अगर पेशेंट नॉन वेजिटेरियन है और नॉन वेज उनको पसंद है तो आप एग वाइट्स, स्मोक्ड और ग्रिल्ड चिकन दे सकते हैं। स्मॉल फिश भी अपने डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। और अभी देखेंगे पेशेंट्स को क्या अवॉइड करना चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट होता है आफ्टर कार्डियक सर्जरी सॉल्ट का इंटेक। सॉल्ट का इंटेक जितना हो सके उतना कम रखना ही पेशेंट्स के लिए अच्छा है, चाहे वो कोई भी रूप में हो, लेकिन टेबल सॉल्ट टोटली अवॉइड करना चाहिए। टॉपिंग्स, सीजनिंग ये सब टोटली अवॉइड करना चाहिए। टेबल सॉल्ट चाहे जैसे कि पिंक सॉल्ट, रॉक सॉल्ट या सी सॉल्ट कोई भी रूप में हो, लेकिन उनको आप अवॉइड करना चाहिए। और नेक्स्ट जो है आपका फैट। फैट जैसे कि सैचुरेटेड फैट, वनस्पति, बटर, घी, ये सबको टोटली आपको अवॉइड करना चाहिए। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल या मस्टर्ड ऑयल ले सकते हैं और वो भी लिमिटेड अमाउंट, जैसे कि two to three tablespoon per day होना चाहिए। और हाई कोलेस्ट्रॉल रिच फूड जैसे कि processed food, fast food, fried food, red meat, ये सबको आपको टोटली अवॉइड करना चाहिए। और अगर आपको कोई भी पर्सनलाइज्ड या कस्टमाइज्ड डाइट प्लान चाहिए या पोस्ट कार्डियक सर्जरी आपका डाइट कैसे होना चाहिए इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमारे स्क्रीन में दिए हुए नंबर में कॉल कर सकते हैं, हमको मेल भी कर सकते हैं। So please do follow our Instagram page and Facebook page. If you like my video then please do like, share and subscribe, and please keep your heart healthy.